Hello friends and my dear students, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel techno master Abhishek में। सो गाइस, जैसा कि पिछले क्लास में या पिछले वीडियो में मैंने डिस्कस किया था चैप्टर 1 का पार्ट 1, जिसमें मैंने कुछ NC system के बेसिक्स डिस्कस किए थे। उससे पहले स्टूडेंट्स मैंने चैप्टर 6 कंप्लीट करके आप लोगों के assignment as well as notes PDF form में भी गूगल क्लासरूम में प्रोवाइड कर दिया है, तो उसको आप गो थ्रू हो जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स चैप्टर 1 के पार्ट 2 में जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं that is the classification of the NC system, यानी NC system को हम कैसे वर्गीकृत करेंगे। कई आधार होते हैं, कई उसके बेस होते हैं कि उसके आधार पे हम NC system को कैटेगराइज करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं without wasting any time. So classification of the numerical control system can be categorized into four ways. चार तरीकों से हम इसको वर्गीकृत कर सकते हैं। First one is based on the control loop. तो कंट्रोल यानी नियंत्रण लूप के आधार पे हम इसको दो तरीके से कैटेगराइज करते हैं, दो तरीके से वर्गीकृत करते हैं। First one is open loop, खुला loop. Second one is close loop. तो खुला लूप NC system और बंद लूप NC system आपका कंट्रोल लूप पे कैटेगराइजेशन होता है। Second categorization is based on the motion control, यानी गति नियंत्रण के आधार पे भी हम NC system को दो तरीके से कैटेगराइज करते हैं। पॉइंट टू पॉइंट मोशन हो रहा है या फिर बिंदु बिंदु, बिंदु से बिंदु, या फिर कंटूर मोशन। इसको कंटूर मोशन को हम स्टूडेंट्स कंटिन्यूअस मोशन भी बोलते हैं, continuous motion numerical control system, यानी कि निरंतर जो गति होती है उस NC system को हम contour motion numerical control system बोलते हैं। So third categorization is based on the coordinate system, यानी कि जो आपका मूवमेंट होगा तो कुछ पॉइंट्स के हिसाब से मूवमेंट होता है कि टूल कहाँ से कहाँ मूव करेगा, तो वो जो निर्देशांक ज्यामिति होती है उसके आधार पे भी हम इसको कैटेगराइज करते हैं न्यूमेरिकल कंट्रोल सिस्टम को। So there are three categorization. First one is absolute positioning, second one is incremental positioning, fixed zero and floating zero positioning. So one by one discuss करेंगे, don't worry about it, just be here. Based on the power source, जैसा कि पावर की ज़रूरत होती है हर एक मशीन को, तो पावर सोर्स के आधार पे भी हम इसको डिवाइड करते हैं, कैटेगराइज कर सकते हैं। सो पावर सोर्स के आधार पे इलेक्ट्रिक ड्राइव न्यूमेरिकल सिस्टम हो सकता है और हाइड्रोलिक ड्राइव न्यूमेरिकल सिस्टम हो सकता है। अब कुछ कुछ बुक में हाइड्रोलिक को भी दो तरीके से लिख देता है, लिक्विड और आपका एयर के बेस पे, तो हाइड्रोलिक में तो दोनों चीज़ें आ जाती हैं। तो these are four categorization, one by one we will discuss. इसको डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है फोर्थ कैटेगराइजेशन, because This is already नाम से पता चल रहा है, जिसमें इलेक्ट्रिकल पावर यूज़ होगा तो that is electrical power source NC system, जिसमें हाइड्रोलिक यूज़ होगा तो हाइड्रोलिक पावर सिस्टम हो जाएगा। ओके, सो चलिए आगे बढ़ते हैं, वन बाय वन डिस्कस करते हैं। स्टार्ट करते हैं based on the control loop. तो पहला है आपका open loop control system, open loop numerical control system. So students, based on the control loop, सबसे पहले ओपन लूप यानी कि खुला लूप जो NC सिस्टम होता है उसको हम इस ब्लॉक डायग्राम की मदद से समझ सकते हैं। तो जो ओपन लूप होता है students, that is one way process, एक डायरेक्शन में यानी एक ही दिशा का एक प्रोसेस होता है, एक दिशा का प्रोसेस होता है, प्रक्रिया होती है। इसमें टू वे कम्युनिकेशन नहीं होता, ये कह सकते हैं वन वे कम्युनिकेशन होता है। सो इनपुट आएगा, फिर उसके बाद न्यूमेरिकल कंट्रोल यूनिट में जाएगा जो कि पूरा आपका NC सिस्टम होगा, जिसमें MCU जो NC system के तीनों पार्ट्स हैं वो लगे होंगे। फिर उसके बाद आपका जो इससे कंट्रोलिंग होके जो रिजल्ट आएगा जो कि आपका प्रोडक्ट होगा, that is output. लेकिन यहाँ पे स्टूडेंट्स एक कमी है, यहाँ पे कोई भी फीडबैक मैकेनिज्म नहीं लगा होता है कि हमें ये पता नहीं चलेगा कि जो हमारा जो आउटपुट है यानी जो प्रोडक्ट निकला है वो whether it is a qualitative based और नॉट, जो कि डिज़ायर जो हमें चाहिए था उसके हिसाब से ये बना है कि नहीं, उसको हम बीच में चेक नहीं कर सकते। फीड यहाँ पे ऐसा कोई नियम नहीं होता है, ऐसी कोई डिवाइस नहीं लगी होती है। सो बेसिकली कंट्रोल जो सिग्नल्स होते हैं इसमें वो एक्चुएटर्स को दिए जाते हैं। जैसे मैंने बताया था MCU में कंट्रोल सिग्नल किसको दिए जाते हैं, एक्चुएटर्स को। MCU जो है, MCU में एक्चुएटर्स लगा होता है, उसको कंट्रोल सिग्नल देता है और वो कंट्रोल सिग्नल आगे जो है एक्चुएटर क्या करता है उसको एम्पलीफाई कर देता है और वो फिर मशीन टूल को भेजता है। इस तरीके से आपका जो टूल का मोशन होता है उस तरीके से आपका प्रोडक्शन सिस्टम होता है। तो वही चीज़ है, the movement and final destination of the position system are not checked for the accuracy. तो जो मूवमेंट होगा टूल का उसको उसकी एक्यूरेसी या फिर वो सही से चल रहा है कि नहीं, कार्य कर रहा है कि नहीं, तो ऐसा इसमें हम चेक नहीं कर सकते। This is the drawback of the open loop, ये इसकी कमी है। ओके, तो बीच में हम इसमें कोई भी हम चेकिंग नहीं कर सकते कि एक्यूरेट बन रहा है कि नहीं हमारा प्रोडक्ट बन रहा है। सो ये एब्सोलेट है, ऑब्सोलेट है, इसको हम यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन आपको पढ़ना ज़रूरी है because आजकल जितने भी सिस्टम होते हैं वो फीडबैक डिवाइस पे बेस्ड होते हैं, कंट्रोल लूप सिस्टम होते हैं। So open loop control system को कुछ एडवांटेजेस भी होते हैं और डिसएडवांटेजेस भी होते हैं, यानी कि कमियां भी बहुत होती हैं। पहला तो लेस एक्सपेंसिव होता है, बहुत ही कम पैसे में ये बन जाता है और कॉम्प्लिकेटेड भी कम होता है, आसानी से बन जाता है। डिसएडवांटेज क्या है, एक्यूरेसी नहीं होती है, रिपीटेबिलिटी होती है, यानी बार बार सेम जैसा प्रोडक्ट बन सकता है। सेटअप करना भी डिफ़िकल्ट होता है थोड़ा सा इसका। तो these are the disadvantages and advantages. तो अब हम आगे देखेंगे students, based on the control system में ही आपका next categorization is close loop control system. So close loop control system में देख सकते हैं students, it is equipped with the feedback device. तो यहाँ पे सब कुछ सेम है, लेकिन हम एक और डिवाइस इसमें यूज़ कर लेते हैं, that is called as feedback device, ठीक है। तो it is equipped with the transducers लगे होते हैं, सेंसर्स लगे होते हैं, जो कि आपके जो पोजीशंस होते हैं उसको मेज़र करते हैं, यानी कि टूल की जो पोजीशन है उसको मेज़र करने के लिए वहाँ पे ट्रांसड्यूसर और सेंसर्स लगे होते हैं। Compare with the control system, और वो कंट्रोल सिस्टम के सिग्नल से कंपैरिजन करते हैं। जैसे मान लीजिए इनपुट आया, हमने पार्ट प्रोग्राम बना के दिया कंट्रोल यूनिट पे, एमसीयू पे, वो फिर पल्स जनरेट करके आगे दिया। अब जो पल्स जनरेट हो रही है वो आगे जा रही है कहाँ पे, जहाँ पे आपका टूल लगा हुआ है, तो वहाँ पे ट्रांसड्यूसर्स भी लगे हुए हैं फीडबैक डिवाइस के आधार पे, और आपका सेंसर्स लगे हुए हैं। तो वो चेक करते रहते हैं कि जैसा आपका सिग्नल आया है वैसे टूल मूव कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये इससे कंपैरिजन कर रहा है कि ये ओरिजिनल जैसे मूव कर रहा है टूल, और जो आपका पल्स जो आया उसके हिसाब से कंपैरिजन करता रहता है। अगर कोई कमी होती है तो उसको क्या कर देता है, रेक्टिफाई करता है, और रेक्टिफाई करके फिर से भेज देता है। तो इस तरीके से साइकिल चलती रहती है। तो कंट्रोल कर लेता है ये सिग्नल्स को फीडबैक डिवाइस, और करेक्ट पोजीशन फिर आगे पहुंचा देता है। तो this is the advantages, और you can say ये ही एक सबसे बड़ा इसका ये कह सकते हैं कि डिफरेंस है ओपन लूप और कंट्रोल लूप में, कि फीडबैक डिवाइस लगा होता है इसमें। ओके स्टूडेंट्स, तो इस होप आप लोग को ये समझ में आ रहा हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Based on motion control. Motion control जैसे मैंने बताया कि पहले हमने डिस्कस क्या किया था students, based on the loop control, यानी कंट्रोल लूप के हिसाब से हमने डिस्कस किया। अब हम देखेंगे based on the motion control, यानी कि गति नियंत्रण के आधार पर हम कैसे कैटेगराइज करेंगे। तो स्टूडेंट्स जो कुछ NC processes होते हैं, यानी NC की प्रक्रियाएं होती हैं, वो ऐसे परफॉर्म की जाती हैं कि वो रुक रुक के परफॉर्म की जाती हैं, मतलब लगातार कटिंग या लगातार उसमें मोशन नहीं होता रहता है, लगातार उस पर प्रक्रिया नहीं चलती रहती है। तो उसको हम बोलते हैं स्टूडेंट्स डिस्क्रीट लोकेशन, यानी कुछ कुछ जगह छोड़ छोड़ के, डिस्क्रीट लोकेशन का मतलब रुक रुक के, तो कुछ कुछ जगह छोड़ के उस लोकेशन पे क्या होता है, NC process होता है, यानी कि प्रक्रिया होती हैं वर्क पीस पे। तो वर्क पीस पे कुछ कुछ जगह पे लोकेशन पे ही काम होता है। जैसे आपका ड्रिलिंग की बात करें तो जब ड्रिलिंग करते हैं तो उसमें ड्रिल टूथ होते हैं, तो ड्रिल टीथ में देख सकते हैं आप, उसमें हर जगह पोजीशनिंग पे हर एक मतलब पूरा का पूरा छेद तो नहीं बनता ना वो, तो उस तरीके से हम ये कह सकते हैं। या स्पॉट वेल्डिंग की बात करें तो जब स्पॉट वेल्डिंग की बात करते हैं स्टूडेंट्स, तो वेल्डिंग जैसे मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक करनी है, तो हम क्या करेंगे, स्पॉट पे वेल्डिंग करते हैं, एक स्पॉट यहाँ पे कुछ कुछ डिस्टेंस पे वेल्डिंग कर रहे हैं, तो डिस्क्रीट प्रोसेस हो रहा है, मतलब एक एक जगह कुछ कुछ जगह पे छोड़ के प्रोसेस हो रहा है, कंटिन्यूस वेल्डिंग नहीं हो रही है, तो that is a discrete process. Okay, तो उसको तो कुछ ऐसे NC प्रोसेस होते हैं जिसमें डिस्क्रीट लोकेशन पे वर्क काम होता है, और कुछ ऐसे होते हैं कि पूरा का पूरा मूव होना होता है, कि कंटिन्यूस मोशन होता रहता है, तो that is जैसे टर्निंग करना है, पूरे के पूरे सरफेस पे टर्निंग होती है, या फिर कंटिन्यूस वेल्डिंग करनी हो, लगातार वेल्डिंग कर रहे हैं, तो these are the मतलब कैरीड आउट कंटिन्यूसली, जो जिसमें वर्कहेड पूरा का पूरा मूव करता रहता है। तो दो तरीके से लोकेशन, दो तरीके से हम कह सकते हैं कि प्रोसेस होते हैं, उसके आधार पे ही आपका मोशन का कंट्रोल होता है। तो अगर वर्क हेड जो है आपका मूविंग है, तो इसलिए अगर कंटिन्यूस मूव कर रहा है तो it may be required to follow a straight line path. मतलब जरूर जैसे मान लीजिए वर्क पीस कोई यहाँ पे कंटिन्यूसली मूव कर रहा है, तो ये हो सकता है कि वो एक स्ट्रेट लाइन यानी एक सीधी रेखा को फॉलो करे जो उसका पथ है, या फिर कोई सर्कुलर रेखा को पथ कंटिन्यूस मोशन हो रहा हो, कटिंग हो रही है, या कोई कर्व के पथ पे उसका मोशन हो रहा हो। So these different types of the movement you can say motion में, कंट्रोल सिस्टम में मतलब कंट्रोल सिस्टम के लिए मोशन होता है। अब मोशन कंट्रोल्स को, ये तो मैंने मोशन कंट्रोल की बात बताई कि इस तरीके से मोशन का मतलब गति होती है टूल की, ये कह सकते हैं टूल का मोशन होता है। तो इसी के आधार पे, इसी सब बातों को ध्यान में रखते हुए मोशन कंट्रोल को दो तरीके से कैटेगराइज किया जाता है students. Number one is point to point motion numerical control system, second one is contour motion numerical control system. यानी पॉइंट टू पॉइंट मतलब ये कहाँ पे लागू होगा, जहाँ पे डिस्क्रीट है, यानी कि ड्रिलिंग कर रहे हैं, स्पॉट वेल्डिंग कर रहे हैं, तो वहाँ पे students point to point motion control numerical system का यूज़ करेंगे। और जहाँ पे आपका कंटिन्यूस मोशन हो रहा हो तो वहाँ पे contour motion numerical control system का यूज़ करेंगे, लाइक आपका टर्निंग हो गया, कंटिन्यूस वेल्डिंग हो गया, एक्सेट्रा। तो चलिए point to point motion control numerical system को थोड़ा सा समझते हैं। So point to point motion numerical control system, it is also called as positioning system. इसको क्या बोलते हैं? Positioning system. और इसमें क्या होता है, move the work table to a program location without regard for the path taken to get to the location. मतलब कोई इसमें एक कोई पाथ यानी कोई पथ नहीं होता, पॉइंट टू पॉइंट मोशन में कोई पथ नहीं होता कि इस रास्ते पे टूल का मूवमेंट होगा। तो पाथ जो बनेगा वो कौन डिसाइड करेगा, वो प्रोग्रामर जो प्रोग्रामिंग बनाएगा वो डिसाइड करेगा कि पहले टूल यहाँ जाएगा, फिर दूसरा पॉइंट यहाँ पे आएगा, तीसरा पॉइंट यहाँ पे आएगा, चौथा यहाँ पे आएगा। तो इस तरीके से जो मूवमेंट होगा वर्क टेबल का वो एक प्रोग्राम बना दिया जाएगा, उसके आधार पे, प्रोग्राम लोकेशन के आधार पे उसका मूवमेंट होगा और वही उसी पाथ को वो फॉलो करेगा, वही पथ को वो फॉलो करेगा। ठीक है। सो अगर एक बार मूवमेंट हो गया, like once the move has been completed, एक बार जब मूवमेंट कंप्लीट हो जाएगा तो some processing action is accomplished by the workhead at the location such as drilling और पंचिंग और होल। तो जब मूवमेंट होगा तो उस केस में कभी कभी ये होता है कि कुछ कुछ लोकेशन पे होता है, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था, तो वही ड्रिलिंग और पंचिंग होल। तो this is the point to point का एग्जांपल ये कह सकते हैं कि ड्रिलिंग हो रही है, पंचिंग कर रहे हैं, होल बना रहे हैं। तो होल बनाएंगे तो स्टूडेंट सीधी सी बात है हमें यहाँ पे बनाना पड़ेगा, लगातार तो हम होल बनाएंगे नहीं, तो होल क्रिएट कर रहे हैं तो पंचिंग कर रहे हैं, तो that is the point to point motion control system. और वो कौन डिसाइड करेगा कैसे कैसे टूल मूवमेंट करेगा, वो डिसाइड करेगा प्रोग्रामर, जो आपका प्रोग्राम बनाएगा। तो that is the point to point motion numerical control system. अब हम देखेंगे स्टूडेंट्स कंटूर। कंटूर से पहले इसको थोड़ा सा, हाँ, इसके डायग्राम के हेल्प से भी समझ लेते हैं। तो प्रोग्राम इसमें क्या होता है, program consist of the series of the point location. ये देख सकते हैं स्टूडेंट्स, जैसे ये आपका टूल का स्टार्टिंग पॉइंट है, तो टूल का स्टार्टिंग पॉइंट ये है और ये टूल का पथ है, यानी टूल ऐसे ऐसे मूव कर रहा है। सो प्रोग्राम में एक सीरीज़ ऑफ पॉइंट लोकेशन दी जाएगी। जैसे हमने यहाँ प्रोग्रामर ने राइट किया तो वो क्या दे देगा, पहला पॉइंट टूल यहाँ पे जाएगा, दूसरा पॉइंट यहाँ पे जाएगा, तीसरा पॉइंट यहाँ पे जाएगा, और उसी पाथ को वो टूल फॉलो करेगा। Okay, so series of point मतलब एक कह सकते हैं सीरीज दे देगी पॉइंट लोकेशन की, जो कि ऑपरेशन आपका परफॉर्म होना है। वो किस में लिखा होगा, प्रोग्राम में, जैसा कि आप एक इस डायग्राम में इस ग्राफ की मदद से समझ सकते हैं। So point to point positioning हो रही है इसमें NC सिस्टम में XY position में। तो देख सकते हैं कि यानी कि अगर आपका टूल यहाँ पे है तो यहाँ पे सबसे पहले टूल फर्स्ट पॉइंट पे आएगा। तो फर्स्ट पॉइंट पे आने का मतलब क्या हुआ, एक्स डायरेक्शन में इतना मूवमेंट हुआ और वाई डायरेक्शन में इतना मूवमेंट हुआ। तो एक्स और वाई को कोऑर्डिनेट हम इसमें दे देंगे, आपका प्रोग्राम में लिख देंगे, इतना इतना अमाउंट हम लिख देंगे। फिर उसके बाद टूल फिर यहाँ पे पंचिंग या जो भी होल करना है, जो भी ऑपरेशन करना है वो वर्क पीस में कर देंगे। ये आपका वर्क पीस है। फिर दूसरा पॉइंट वर्क पीस में यहाँ जाएगा, तीसरा पॉइंट यहाँ पे जाएगा। तो ये टूल का पाथ है जो कि कौन बताएगा, प्रोग्राम में जो लिखा होगा वही बताएगा। ठीक है। सो I think ये पॉइंट टू पॉइंट आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं contour motion numerical control system में। Students contour motion numerical control system में क्या होता है, कंटिन्यूस पथ को फॉलो करता है, यानी कि कंटूरिंग सिस्टम बोलते हैं इसको। तो जैसे मैंने बताया अभी पीछे कि एक पाथ होगा, एक ट्रेजेक्टरी होगी, उस पथ को ही ये आपका टूल मूवमेंट करेगा। ठीक है। सो वही चीज़ लिखा हुआ है, it is capable of continuous simultaneous control of two or more axis. तो इसमें दो या दो से अधिक एक्सिस को हम एक साथ कंट्रोल करते हैं। This provide the control of the tool trajectory related to the work part. In this case the tool perform the process while the work table is moving. इस केस में क्या होता है स्टूडेंट्स, ये याद रखिएगा, कंटूर मोशन कंट्रोल सिस्टम में टूल परफॉर्म कर रहा है, tool perform the process while work table is moving. तो टूल एक जगह पे प्रोसेस कर रहा है, एक जगह लगा हुआ है, वर्क टेबल जो है आपका मूव कर रहा है, ठीक है। Thus the enabling the system to generate angular surface. तो इस तरीके से एंगुलर सरफेस यानी एंगल का कोई सरफेस हम बना सकते हैं, 2D dimension surface बना सकते हैं, कर्व बना सकते हैं, या 3 डायमेंशन कंटूर्स एक वर्क पार्ट में बना सकते हैं। So this control mode is required in many like जैसे आपका मिलिंग होता है, टर्निंग ऑपरेशन है, तो टर्निंग में आप देख सकते हैं क्या होता है कि हम वर्क टेबल को मूव कराते हैं, टूल को वर्क टेबल पे यानी कि टूल स्लाइड पे फिक्स कर देते हैं और वो फिर उसके बाद हम उसको स्लाइड कराते हैं। तो उस तरीके से आपका टर्निंग होता रहता है और आपका वर्क पीस जो है चक में फिट होके घूमता रहता है। सो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं होता है काम। तो हम आगे देखते हैं, इसका डायग्राम देख लेते हैं। तो लाइक टूल की पोजीशन यहाँ पे, स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पे, सो यहाँ पे देख सकते हैं आप कटिंग हो रही है, कह सकते हैं यहाँ पे मान लीजिए साइड साइड से कटिंग हो रही है, ये कटिंग टूल पाथ है। और कटिंग टूल पाथ का मतलब क्या हुआ, थोड़ा सा हम ऑफसेट लेंगे। जैसे ये टूल ये है तो टूल का कुछ डायमीटर होगा, तो इसलिए हम इतना ऑफसेट लेते हैं स्टूडेंट्स कि ये डायरेक्ट हम लगाएंगे तो पूरा का पूरा ये टूल अंदर चला जाएगा। तो हमें क्योंकि इसके सिर्फ साइड साइड सरफेस को ये फिनिश करना है या फिर कटिंग करनी है, तो कुछ ऑफसेट डिस्टेंस पे हम लेके टूल को रखते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से टूल का मूवमेंट हो रहा है, देख सकते हैं स्टूडेंट्स, ये पाथ फॉलो कर रहा है। तो जैसा ऑब्जेक्ट है उस हिसाब से आपका टूल का प्रोफाइल ऐसे हो रहा है। So this is the like milling या टर्निंग ऑपरेशन इस पर हम परफॉर्म कर सकते हैं। ये सिंपल 2D profile operation है, देख सकते हैं आप इस डायग्राम में। होप आप लोगों को समझ में आ गया। सो स्टूडेंट्स, और भी बाकी के जो आपके बचे हैं, the third one is that is the like coordinate system, उसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे स्टूडेंट्स। तो आज के लिए हम इतना ही देखते हैं, और अदरवाइज़ वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आप लोग भी बोलते हैं कि डेटा नहीं होता है सर। तो होप आप लोग को ये समझ में आ रहा है। और इसके जो भी असाइनमेंट्स पिछले मैंने दिए हैं, क्विज़ के फॉर्म में भी दिए हैं, कुछ कॉम्पिटिटिव बेस्ड, तो उसको भी सॉल्व कीजिए और उसको सबमिट कीजिए। वहाँ पे आप अपने मार्क्स भी देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई है, होप आप लोगों को कुछ नया सीखने को मिला हो और नया सीखने को मिला हो और अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ मेरी वीडियोस डेली टाइम पे जैसे लाइक cnc की है तो cnc की जो वीडियो है वो डेली मॉर्निंग में 9 AM upload होती है, तो आप लोग उसको वॉच करें और उसमें अपनी उपस्थिति भी दर्ज करें। So students, thank you for watching.